PriyankaKmckitchen में आप सभी का स्वागत है। चलिए तो आज हम बनाने वाले हैं कच्चे आम की बहुत ही टेस्टी रेसिपी, जिसे आप कैंडी, पापड़, मुरब्बा जो भी चाहे बोल सकते हैं। इसके लिए है हमने लिया है चार कच्चे आम, जिसको अच्छे से हमने वॉश कर लिया है। फिर से हम इस छिलके को अच्छे से उतार लेंगे। आप देख सकते हैं इस छिलका हमारा उतर चुका है। सारे आम के छिलके को हमें ऐसे ही उतार लेना है और फिर इसे चाकू से अच्छे से कट कर लेना है। इसे बारीकी से पूरा कट करना है। इसके बीज को बचाते हुए हमें कट लेना है। देख सकते हैं आप मैं कैसे काट रही हूँ, आप भी ऐसा ही कट कर लीजिएगा। ये रेसिपी बहुत ही आसान है और बहुत ही टेस्टी और चटपटी रेसिपी बनकर तैयार होती है दोस्तों, जिसे आप दो महीना स्टोर कर कर रख सकते हैं और इंजॉय कर सकते हैं। सारे पल्प को हमें ऐसे ही कट कर लेना है। आप चाहें तो लंबे लंबे भी कट कर सकते हैं। फिर लेंगे हम गैस पे कढ़ाई और इस पल्प को इसमें हम डाल देंगे। इसमें डालेंगे हमें पानी, जो कि जितना डूब जाए उतना ही हमें पानी का इस्तेमाल करना है और फिर इसे मिक्स कर कर इसे ढककर पकाना है। कम से कम इसे आठ मिनट हाई फ्लेम पर हमें पकाना है। आठ मिनट बाद हमने ढक्कन को हटा दिया है। देखते हैं ये पूरा पका है या नहीं। ये देखिए ये पूरा पल्प पक चुका है। आपको दिखाती हूँ, देखिए कैसे दब जा रहा है ना। ऐसे ही पूरे पल्प को हमें पका लेना है। चलिए तो छान कर इसको हमें निकाल लेना है और इसे ठंडा होने देना है। एक प्लेट में इसे फैला देंगे और ठंडा होने देंगे। फिर लेंगे हम मिक्सी का जार और इसमें डालते जाएंगे। सारे पल्प को इसमें डाल देना है और जार का ढक्कन को लगा दीजिए और पूरा फाइन पेस्ट बना लीजिए। ये देखिए मेरा पूरा फाइन पेस्ट बनकर रेडी हो गया है। इसमें एक भी गुठलियाँ नहीं रहनी चाहिए, पूरा फाइन होना चाहिए। चलिए तो चलते हैं गैस की तरफ। गैस पे हमने कढ़ाई को रख दिया है और फिर सारे पल्प को हम इसमें डाल देंगे। फिर लेंगे हम एक छोटी सी कटोरी से डेढ़ कटोरी चीनी लेंगे। आप ज़्यादा मीठा खाते हैं तो और भी डाल सकते हैं। फिर सारे को अच्छे से हमें मिक्स करना है और गैस का फ्लेम हमें मीडियम टू लो रखना है। इसमें हाई नहीं रखना है, नहीं तो ये नीचे से लगने लगेगा। और इसे अच्छे से चलाते हुए हमें दस मिनट पकाना है। ये देखिए अच्छे से इसे चलाते रहना है, छोड़ना नहीं है और इसे चलाते रहिएगा। दस मिनट बाद हमने इसमें डाला है आधी छोटी चम्मच काला नमक डालेंगे और फिर डालेंगे हमें दो पिंच के लगभग काली मिर्च का पाउडर। फिर इसमें हम लेंगे आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च। आप नहीं खाते हैं तो स्किप कर सकते हैं। और ये देखिए सारे को अच्छे से मिक्स कर देंगे, पर इससे डालने से बहुत ही खट्टा मीठा चटपटा इसमें स्वाद आता है। ये बहुत ही टेस्टी बनकर रेडी होते हैं दोस्तों। चलिए तो इस डालने के बाद हमें फिर से पंद्रह minute medium to low flame पर पकाना है चलाते हुए।
गैस का फ्लेम मीडियम ही रखना है या लो रखना है, हाई नहीं करना है दोस्तों। और इसे अच्छे से चलाते हुए देखिए हमारा टाइम पूरा हो गया है। कम से कम इसे 25 मिनट लग गए हैं पकाने में। गैस को हम बंद कर देंगे और थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। लेंगे एक ट्रे, आप थाली भी ले सकते हैं, और इसमें हम थोड़ा सा डाल देंगे तेल और चारों तरफ से फैला देंगे। इससे क्या होता है कि चिपकता नहीं है, अच्छे से छोड़ देता है। फिर हम बनाया हुआ ये आम का पल्प को इसमें हम डाल देंगे और चारों तरफ से फैला देंगे। इसे अच्छे से करछी से फैला दीजिएगा, ये चिपकता है, थोड़ा आराम आराम से इसे फैला देना है चारों तरफ से। देखिए ये कितना अच्छा हमारा फैल गया है। इसे फैलाने के बाद हमें दो से तीन दिन तक धूप में पकाना है। आपके पास धूप नहीं आ रहा होगा तो इसे पंखे के नीचे भी तीन से चार दिन तक आप सुखा सकते हैं। ये देखिए दो दिन बाद हमारा कितना अच्छा सेट हो गया है पूरा। इसे अच्छे से हमें चाकू से चारों तरफ से छोड़ा लेना है। फिर हम बीचों बीच इसके कट कर देंगे और फिर इस साइड से भी हमें कट कर देना है। आपको जैसा शेप देना चाहिए वैसा शेप आप दे सकते हैं, आप अपने अनुसार दे सकते हैं। और ये देखिए कितना अच्छा हमारा बनकर रेडी हो गया है Aam Papad, जो कि बहुत ही टेस्टी और बहुत ही चटपटा है। ये साइज़ में थोड़ा सा बड़ा था इसलिए मैं और छोटा-छोटा कर लूँगी। अब देख सकते हैं ये कितना अच्छा बनकर तैयार हो गया है। चलिए तो इतना बड़ा-बड़ा बहुत अच्छा है, इसे छोटा नहीं रखेंगे और इसे अच्छे से निकाल लेंगे साइड से। ये सारे आम के पापड़ हमारे बनकर रेडी हो गए हैं दोस्तों। प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइए कि आप इसको क्या बोलते हैं, Aam Papad, आम मुरब्बा या आम कैंडी। ये कच्चे आम का पापड़ बहुत ही टेस्टी और बहुत ही चटपटा होता है, जिसे आप महीनों तक स्टोर कर कर खा सकते हैं। प्लीज़ वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब।